एरफोर्स के दो विमान उड़ान भड़ चुके हैं रोमानिया और हंगेरी के लिए दो एरक्राफ्ट रवाना हुए हैं अमित ये कौन से एक्राफ्ट हैं कहीं ये हम ग्लोब मास्टर की बात तो नहीं कर रहे हैं मिनाकशी इतनार करना हुआ क्योंकि अगर एरफोर्स का है तो फिर हो गलोब मास्टर ही है क्योंकि हम देख रहे हैं लेकिन इसमें अब सीट्स लगा दी गए है यानि कि जो यहाँपर आएंगे ये जो विमान जा रहे हैं वापस जब आएंगे तो साथ में वो लेकर आएंग दो में मतलब इन टोटल कितने नागरिकों को ला सकते हैं। इसे बीच एक और बड़ी खबार यूक्रेन ने रूस का S1 मिजाइल सिस्टम तभा किया है। उनका इस्तेमाल किया रहा है, जिनका इस्तेमाल अर्मेनिया और अजर्वाइजान ने काफी अत्तक किया था। काफी टैंक्स और मिजाइल सिस्टम को डेस्ट्रॉय किया था। यूक्रेन की सेना ने रूस को नुकसान पहुंचाया है। अब देखना ये होगा कि वार जितना आकरामक है, क्या उतनी ताकत है यूक्रेन के पास ये विशलेशन का विशय है। आपको हम इस वक्त अलग-अलग तस्वीरें अलग-अलग जगह से आ रही वार्ड जोन की तस्वीरें दिखा रहे हैं। आइंटिफाई करके क्या करें। आपने देखा जिस एक वहिकल को उड़ाया गया था, वह सिंगल वहिकल था, उसके आगे पिचे कोई वहिकल नहीं था। तो अब क्या कर रहे हैं कि इसी तरह से एंब्यूश हो रहा है कि आप ड्रोन से हो सकता है कि यह अटैक ड्रोन ना हो, नॉर्मल ड्रोन हो, सर्विलेंस कर रहा है। और वो रियल टाइम इन्फोर्मेशन पहुचा रहा है कि फलाना स्ट्रीट पर एक वहाँ पर गाड़ी है जिसको आप अब्यूश कर सकते हैं, फिर उसको आप रॉकेट के जरीए आप उड़ा दे रहे हैं, तो उससे क्या हो रहा है कि आपको पर अटैक नहीं हो रहा है, आ नहीं नहीं कहीं, जो रेबल्स हैं या फिर हो सकता है, वहाँ पर उक्रेंट फोर्सेत मौजूद है, इसलिए आप देखरें रेसरेंचल एरिया में अब इस तरह की यह बॉम्मिंग्स हो रही है, इंडिया टीवी, हर वक्त, हर जगह, डाउनलोड करने के लिए सर्च करें, इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर.